यदि आप ट्रेणों में याता करते हैं या फिर आप किसी करिभी को स्टेशन ड्रॉप करने के लिए गए होंगे तो आपने ट्रेण कोच की छट पर एक बड़ी सी प्लेट जैसी चीज दिखने वाले चीज जरूर देखी होगी लेकर कि आप जानते हैं ये प्लेट जैसी दिखने वाले चीज असल में होती क्या है दरासल ट्रेण के च्छटों पर लगाए कि इस प्लेट जैसी चीज को रूफ बेंडिलेटर कहते हैं ट्रेन के डिबो में जब यात्रियों के संख्या जादा हो जाती है तो उसमें उमस काफी बढ़ जाती है आपको बेशा कि सुनने में काफी साधारा बात लग रही होगी लेकिन ट्रेन ये और यात्रियों के सुरक्षा की लिहाज से बेहती खतरनाग सावित हो सकता है कोच की भीतर बढ़ने वाली गर्मी टेन का संसुलम बिगार सकती है जिससे एक बड़ा हाथसा भी हो सकता है लिहाजा कोच की भीतर बढ़ने वाली गर्मी को बाहर निकालने के लिए कोच के अंदर छट पर बेंटिलेशन के लिए एक छेद वाली प्लेटे लगाई जाती है हम ये बात बहुत अच्छी तरह से जानते हैं कि गर्म होई हमेशा उपर की ओर उड़ती है इसलिए कोच के अंदर छटों पर छेद वाली प्लेटे लगाई जाती है जहां से गर्म हमाई कोच के बाहर निकाल जाती है ये गर्म हमाई कोच के भीतेवाई छेट से होते हुए बाहर की ओ लगाए गए रूफ बेंटिलेटर के रास्ते से बाहर निकाल जाती है रूफ बेंटिलेटर के ऊपर लगाए जैने वाली प्लेटे बारिस के वक्त पानी को कोच के अंदर जाने से रोकने के लिए लगाए जाती है दोस्तो ये फैक्ट आपको कैसा लगा केविन बक्त में जुरूर बताएं थैंक्स वर वाच के